हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे YouTube channel the cad point पर। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूं AutoCAD के स्केल कमांड के बारे में। जैसा कि देखिए मैंने यहाँ पे लिख के रखा हुआ है स्केल कमांड। हाँ तो दोस्तों इसी के बारे में आज बात करेंगे कि कैसे स्केल कमांड का यूज़ किया जाता है अपने ड्राइंग्स को बनाते समय और कैसे अपने ड्राइंग को स्केल करके छोटा और बड़ा किया जाता है। तो देखिए स्केल कमांड जो है हमें यहाँ मॉडिफाइड टूल बार में मिल जाता है। जैसा कि देखिए सिंबल से बना हुआ है, इसके ऊपर आप जाओगे तो स्केल लिख के आ जाएगा। तो स्केल कमांड का यूज़ हम कैसे करते हैं दोस्तों? स्केल कमांड का यूज़ हम करते हैं जैसे कि देखिए यहाँ पे मेरे पास एक रेक्टेंगल है जैसे हंड्रेड बाई फिफ्टी का। तो स्केल कमांड की मदद से हम क्या कर सकते हैं, इसको दोगुना कर सकते हैं और इसको हाफ भी कर सकते हैं। दोगुना मतलब जैसे ये हंड्रेड है तो इसको मैं टू हंड्रेड कर सकता हूँ और ये फिफ्टी है तो इसको हंड्रेड कर सकता हूँ, एक ही कमांड से, बस स्केल की कमांड से। और वैसे अगर हमें करना होगा टू हंड्रेड बाई हंड्रेड तो क्या करना होगा, हमें फिर से नया रेक्टेंगल बनाना होगा। लेकिन नए नए रेक्टेंगल को ना बनाते हुए हम स्केल कमांड की मदद से इसको दोगुना कर सकते हैं। तो समझते हैं कैसे करना है इसको। स्केल कमांड का यूज़ करने के लिए आप दोस्तों यहाँ पे डायरेक्ट क्लिक कर सकते हो या फिर दोस्तों अपने कीबोर्ड से आप प्रेस कर सकते हो S C enter. S C क्या होता है दोस्तों, इसकी शॉर्टकट की होती है। तो मैं दोनों तरीके से आपको यूज़ करके दिखाऊंगा कि कैसे इसका दोनों तरीके से यूज़ किया जाता है। तो सबसे पहले समझते हैं कि शॉर्टकट की से कैसे यूज़ करना है इसको। तो चलिए, तो यूज़ करने के लिए दोस्तों सबसे पहले आप लोग को जिस भी ऑब्जेक्ट को स्केल करना है, जिसको भी आपको बड़ा करना है, दोगुना करना है, तो उसको सबसे पहले आप लोग को सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद आप लोग को कीबोर्ड से अपने प्रेस करना है S C enter. S C enter करने के बाद देखिए दोस्तों ये पूछ रहा है स्पेसिफाई बेस पॉइंट, मतलब किस पॉइंट से आप इसको पकड़ के स्केल करना चाहते हो। तो आप कहीं भी किसी भी कॉर्नर पे इसको पकड़ सकते हो। तो मैं यहाँ पे पकड़ता हूँ इसको और अपने माउस को थोड़ा सा हल्का सा इधर की ओर स्क्रॉल करना है इस तरीके से। स्क्रॉल करने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या करना है, स्पेसिफाई स्केल फैक्टर पूछ रहा है ये। तो यहाँ पे आप लोग को क्या करना है, अगर दो गुना करना है तो यहाँ पे आपको टू प्रेस करना है और एंटर कर देना है। तो देखिए क्या हुआ दोस्तों, ये टू हंड्रेड बाई हंड्रेड का हो गया, मतलब ये स्केल हो गया, दो गुना हो गया, डबल हो गया। तो इस तरीके से आप स्केल कमांड का यूज़ करके अपने किसी पार्ट को दो गुना कर सकते हो और उसको हाफ भी कर सकते हो। तो चलिए हाफ करके देखते हैं कि कैसे ये हाफ होगा। तो चलिए अब यहाँ से यूज़ करके देखते हैं कि कैसे इसका यूज़ करना है। तो यहाँ से यूज़ करने के लिए सबसे पहले आप लोग को यहाँ स्केल कमांड पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों अब ये पूछ रहा है स्केल ऑब्जेक्ट, सेलेक्ट ऑब्जेक्ट। तो सेलेक्ट करना है हमें ऑब्जेक्ट को, देन एंटर करना है। एंटर करने के बाद सेम वहीं पे आप लोग को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप लोग को अब हाफ करना है तो क्या करना होगा, यहाँ पे एंटर करना होगा पॉइंट फाइव एंटर। तो देखिए मैंने पॉइंट फाइव एंटर किया, फिर से वो हंड्रेड बाई फिफ्टी का हो गया। तो इस तरीके से आप अपने किसी भी ऑब्जेक्ट को स्केल करना चाहते हो, मतलब बड़ा करना चाहते हो, दो गुना, तीन गुना, चार गुना, इसको आप चार गुना भी कर सकते हो। तो देखिए चार गुना करके देखते हैं। तो सिलेक्ट करना है ऑब्जेक्ट को, एस सी प्रेस करना है, एंटर करना है। एंटर करने के बाद यहीं कॉर्नर पकड़ना है। अब यहाँ पे फोर एंटर करना है और एंटर कर देना है। तो देखिए अब चार सौ हो गया और यहाँ पे दो सौ हो गया, मतलब ये सौ का चार सौ हो गया।
तो इस तरीके से अपने किसी भी ऑब्जेक्ट को आप छोटा और बड़ा कर सकते हो। तो काफ़ी यूज़फुल कमांड होता है दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है ये अपने ड्राइंग्स को बनाते समय। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको डिटेल्स में सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर नहीं समझ में आया है तो आप मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, thanks for watching this video.